भक्तों के अपने भगवान को याद करने और उनकी आराधना करने के लिए वैसे तो हर दिन ही समान होता है, लेकिन हफ्ते के सातों दिन किसी न किसी भगवान को समर्पित किए गए हैं। कहते हैं कि दिन विशेष उन भगवान का पूजन अर्चन करने पर विशेष फल प्राप्त होता है। मंगलवार का दिन भगवान राम के परम भक्त और पवन पुत्र बजरंगबली का दिन माना जाता है। इस दिन हनुमान जी की पूजा करने से सर्व मनोकामना पूर्ण होती है और उत्तम फल की प्राप्ति होती है। हम सभी के मन में यह सवाल आता है कि आखिर मंगलवार को क्यों हनुमान जी की पूजा की जाती है। अगर आपके मन में भी यह प्रश्न आता है तो इस वीडियो को अंत तक पूरा देखें और जानें क्यों मंगलवार के दिन होती है हनुमान जी की पूजा। पौराणिक मान्यताओं के अनुसार हनुमान जी का जन्म चैत्र शुक्ल पक्ष पूर्णिमा को हुआ था। सामान्यतः चैत्र शुक्ल पक्ष पूर्णिमा को चंद्र चित्रा नक्षत्र में उपस्थित होते हैं, इसलिए ऐसा भी माना जाता है कि हनुमान जी का जन्म चित्रा नक्षत्र में हुआ था। नक्षत्र के स्वामी मंगल है, इसीलिए मंगलवार के दिन हनुमान जी की उपासना को दिन विशेष माना जाता है। जो भी भक्त मंगलवार को हनुमान जी की उपासना करते हैं, हनुमान जी उनके सारे कष्ट हर लेते हैं और हर संकट से लड़ने की इच्छा शक्ति प्रदान करते हैं। हनुमान जी की पूजा अर्चना करने से सभी कष्ट दूर हो जाते हैं और जो कोई भी इनकी सच्चे मन से पाठ करता है, इनकी सच्चे मन से पूजा करता है, वो हर किसी मुसीबत से सुरक्षित हो जाता है। यहाँ पर बता दें कि मंगलवार के दिन हनुमान जी की पूजा से आत्मविश्वास, साहस और शक्ति का वरदान प्राप्त होता है। इस दिन भक्तों द्वारा hanuman chalisa का पाठ और सुंदर कांड का पाठ करने से विशेष लाभ प्राप्त होता है। इतना ही नहीं, कहते हैं जिनको भी कर्ज से मुक्ति पानी हो या जिनके ऊपर कर्जा ज्यादा हुआ हो, उन्होंने ग्यारह मंगलवार का उपवास कर सौ बार hanuman chalisa का पाठ करने से सभी कर्जों से मुक्ति पाने का रास्ता मिल जाता है और आर्थिक स्थिरता प्राप्त होती है। मित्रों, हम आशा करते हैं कि आपको यह वीडियो अवश्य पसंद आया होगा। इस वीडियो को अपने परिजनों के साथ शेयर अवश्य कीजिए और भगवान श्री हनुमान जी की कृपा प्राप्ति में उनको भी शामिल कीजिए।